हेलो एवरीवन, HSSC 2020 के अंदर जितने भी exam हुए थे, ऑनलाइन exam की बात कर रहा हूं मैं बच्चों, तो वहां पर haryana gk के जितने भी क्वेश्चन आए थे उन सभी क्वेश्चंस को यहां पे मैंने कलेक्शन किया है और उन सभी क्वेश्चंस को हम यहां पे आप लोगों को एक एक प्रैक्टिस सेट की तरह करवाने वाले हैं। तो हम जो सबसे पहला पेपर है उसके अंदर हम जो haryana gk का डिस्कशन करने वाले हैं वो पेपर आपको दिखाई दे रहा होगा, अप्रेंटिसशिप इंस्ट्रक्टर का ये पेपर रहा है। और इसके अंदर जो पहला क्वेश्चन आया था वो था मिथाथल, जिसे सिंधु या हड़प्पा सभ्यता के पूर्वी डोमेन के नाम से भी जाना जाता है, हरियाणा के निम्नलिखित जिलों में से किस में स्थित है? तो ये दोस्तों आप लोगों को ऑप्शन के सामने दिखाई दे रहा होगा, भिवानी के अंदर स्थित है। उसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, तो सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के इंडियन नेशनल लोकदल की स्थापना के द्वारा की गई थी। तो इंडियन नेशनल लोकदल जो पार्टी है आईएनएलडी, इस पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो चौधरी देवीलाल के द्वारा इस पार्टी की स्थापना की गई थी। फिर आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन है। इसके अंदर यहाँ पे बताया गया है हरियाणा के किस मुख्यमंत्री ने उन्नीस सौ छियानवे में हरियाणा में शराब पर प्रतिबंध लगाने के लिए अध्यादेश पारित किया था। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अध्यादेश पारित किया गया था, हरियाणा के अंदर शराबबंदी करवाई गई थी। हरियाणा के जो बहुत ही जाने माने सीएम जिनका नाम है श्री बंसीलाल जी, चौधरी बंसीलाल जी के नाम से भी इनको जानते हैं, आधुनिक हरियाणा के शिल्पी के नाम से भी इनको जाना जाता है, चौधरी बंसीलाल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का जी वह जिला स्वच्छ भारत सर्वेक्षण पुरस्कार 2018 में भारत के दूसरे सबसे अच्छे जिलों के रूप में शीर्ष पर है। तो 2018 की अगर बात करें स्वच्छ भारत की रैंकिंग के अंदर तो ये रेवाड़ी था। अगर हम बात करें 2019 के अंदर 14 नवंबर 2019 तक स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा और अनुसंधान के लिए हरियाणा राज्य के कैबिनेट मंत्री कौन हैं? तो हरियाणा राज्य के स्वास्थ्य विभाग के और चिकित्सा विभाग के पहले भी अनिल विज थे और अभी भी इस योजना के अंदर भी अनिल विज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हरियाणा में नवनिर्मित ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल कहाँ स्थित है? तो ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल कहाँ पर स्थित है? तो ये फरीदाबाद के अंदर स्थित है। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर सात के अंदर कहा गया है हरियाणा राज्य औद्योगिक एवं अवसंरचना विकास निगम यानी कि H S W I D C ने दो फूड पार्क स्थापित किए हैं, एक राय सोनीपत जिले में और दूसरा कहाँ पे? तो दूसरा है अंबाला के अंदर, यानी कि अंबाला के अंदर जो जगह है वो है साहा अंबाला। ठीक है, फिर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर अगर एट की बात करें तो यहाँ पे है खालिस्तान पर प्रस्तावित बाईसवें एम्स को प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत स्थापित किया जाएगा, यानी कि कहाँ पर स्थापित किया जाएगा एम्स को? बाईसवें प्रस्तावित एम्स को? तो हरियाणा के अंदर इसको स्थापित किया जाएगा रेवाड़ी के अंदर। फिर क्वेश्चन नंबर है नौ, निम्नलिखित में से कौन हरियाणा के बाल कवि हैं और अंग्रेजी भाषा की कहानी the Arab and his camel का अनुवाद किया है? तो ये है, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है ये, आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा मुरारी लाल शर्मा, और इन्होंने अंग्रेजी भाषा की कहानी the Arab and his camel का अनुवाद किया है। तो इनका सही आंसर रहेगा मुरारी लाल शर्मा। उसके बाद है हरियाणा के खालिस्तान को हास्य रत्न से सम्मानित किया गया था और उन्हें हिंदी के सबसे प्रसिद्ध हिंदी हास्य कवि के रूप में भी जाना जाता है, जो गाकर कर, जो गाकर करके कविताएं पढ़ते थे। तो ये हरियाणा के कौन से हास्य रत्न कवि थे जिनको सम्मानित किया गया था? तो वो थे अलहर बीकानेरी। ठीक है, अलहर बीकानेरी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा लेखक जुबान बुक्स का संस्थापक है? तो जुबान बुक्स के बारे में क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए तो कौन सा लेखक है जो जुबान बुक्स का संस्थापक है? वो है उर्वशी बुटालिया। उर्वशी बुटालिया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरस्वती वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा के किस शहर में है? तो सरस्वती वन्य जीव अभ्यारण्य जो है हरियाणा के कैथल शहर में है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, चिल्ली झील हरियाणा के किस जिले में है? तो चिल्ली झील की अगर हम बात करें तो चिल्ली झील हरियाणा के फतेहाबाद जिले में है। ठीक है दोस्तों, चिल्ली झील हरियाणा के कहाँ है? फतेहाबाद जिले के अंदर है। निम्नलिखित में से कौन हरियाणा का शहर नहीं है? तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हरियाणा का शहर कौन सा नहीं? तो हरियाणा का शहर देखो गोहाना भी है, सोनीपत के अंदर, महम रोहतक के अंदर है और हांसी हिसार के अंदर है, जबकि भरतपुर राजस्थान के अंदर है। तो ये इसका सही आंसर रहेगा भरतपुर। मानव रचना विश्वविद्यालय हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो मानव रचना जो विश्वविद्यालय है, मानव रचना यूनिवर्सिटी की अगर बात करें तो ये फरीदाबाद के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant, तो Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant ये कहाँ पर स्थित है हरियाणा के अंदर? तो ये आप लोगों को पता ही होगा, यमुनानगर के अंदर है। यमुनानगर के अंदर है Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, निम्नलिखित में से कौन हरियाणा के राज्यपाल को पद से हटा सकता है? हरियाणा के राज्यपाल के पद को, यानी कि राज्यपाल की अगर बात करें, चाहे वो हरियाणा का हो चाहे किसी भी राज्य का हो, तो उसको कौन हटा सकता है? भारत का राष्ट्रपति हटा सकता है उसके पद से। फिर हम बात करते हैं पंचायत के पांच सदस्य हैं, तो पंचायत के जो पांच सदस्य हैं वो स्थानीय लोगों के द्वारा चुने जाते हैं। ठीक है, वहाँ उस स्थान के जो लोग हैं वो उनके द्वारा ही पंचायत के सदस्यों को चुनते हैं। ठीक है, तो हरियाणा की कार्यकारी शक्ति किस में निहित है? अगर हम बात करें हरियाणा की कार्यकारी शक्ति जो है हरियाणा के राज्यपाल में सीमित है। ठीक है भाई, हरियाणा की कार्यकारी शक्ति।
उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी ग्रामीण बस्ती योजना के तहत, कौन सी योजना देखो, महात्मा गांधी ग्रामीण बस्ती योजना, इसके तहत हरियाणा में भूमि भूखंडों के लिए पात्र है। तो कौन है? एससी कास्ट है भाई, इसके अंदर अनुसूचित जाति है, बीसी कास्ट है, पिछड़ा वर्ग है, बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन गरीबी रेखा से जो नीचे वाले परिवार हैं वो भी इसके अंदर शामिल है। ठीक है, तो आपको योजना का नाम बता देता हूं दोबारा से, महात्मा गांधी ग्रामीण बस्ती योजना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन हरियाणा की रबी फसल नहीं है? तो हरियाणा की रबी फसल की अगर बात करें तो गन्ना नहीं है रबी फसल हरियाणा की। ठीक है, तो हरियाणा की रबी फसल कौन सी नहीं है? गन्ना है। ठीक है, उसके अलावा ऑप्शन ए के अंदर ग्राम लिख रखा है, ग्राम। ठीक है, ऑप्शन ए के अंदर ग्राम लिख रखा है, ऑप्शन बी के अंदर सरसों लिख रखा है, ऑप्शन सी के अंदर गन्ना और ऑप्शन डी के अंदर गेहूं। अब आप लोगों को थोड़ा सा इस क्वेश्चंस के अंदर डाउट होगा कि ग्राम यहाँ पे कौन सी फसल है, ग्राम तो कोई फसल नहीं होती और इसका आंसर दे रखा है गन्ना, तो ये कैसे पॉसिबल है? तो आप लोग थोड़ा सा इसके ऊपर कंसंट्रेशन करो और सोचो कि इसके अंदर सही आंसर क्या हो सकता है। तो दोस्तों आप लोगों को पता लग गया होगा यहाँ पे इसका सही आंसर क्या है। तो HSSC के अकॉर्डिंग तो इसका गन्ना रहेगा सही आंसर, क्योंकि गन्ना आपकी क्या है, एक नकदी फसल है। अगर आपको बता दिया जाए जैसे रबी की फसलें कौन सी होती हैं और आपको खरीफ की फसलें कौन सी हैं, तो मैं आपको एक एक दो दो एग्जाम्पल बता देता हूं कि जो रबी है, रबी की फसल कौन सी है। तो रबी की फसल की अगर हम बात करें, गेहूं रबी की फसल है। इसके अलावा जो जई है, जौ है, मक्की है, ये सारी सारी किसकी फसलें हैं, ये आपकी रबी की फसलें हैं। ठीक है, अगर हम बात करें खरीफ की फसल की, तो खरीफ की कौन सी फसल है? खरीफ की फसल की अगर बात करें तो धान है, मक्का है, बाजरा है, ज्वार है, गवार है, ये सारी सारी किसकी फसलें होती हैं, खरीफ की होती हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में महिलाओं द्वारा पहनी जाने वाली फूली हुई टखने लंबी स्कर्ट को क्या कहा जाता है? तो देखो फूली हुई टखने लंबी स्कर्ट जो होती है उसको दामन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, हरियाणा के रोहतक जिले में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी का जन्म नहीं हुआ? तो देखो साक्षी मलिक का मोखरा गांव के अंदर हुआ है, जोगेंद्र शर्मा, ममता खरब, इन सभी का जन्म जो है रोहतक जिले के अंदर हुआ है, जबकि वीरेंद्र सहवाग जो है इनका जन्म रोहतक के अंदर नहीं हुआ। तो इसका सही आंसर रहेगा वीरेंद्र सहवाग। तो इस वीडियो के अंदर जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे आप लोगों के, वो सारे के सारे क्वेश्चन कितने थे आप लोगों के, यहाँ पे 23 क्वेश्चन बनते थे। तो 23 क्वेश्चन हमने इस वीडियो से कर लिए हैं। ये आपका पहला पेपर हो गया है। ठीक है, तो पहला पेपर आज हमने किया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम सेकंड पेपर के बारे में हरियाणा के जितने भी क्वेश्चन आए थे वो लेके आएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे नए क्वेश्चन दिखाई देंगे, दिए होंगे। और अगर आपका कोई भी डाउट या क्वेरी है या कमेंट सेक्शन का आप प्रयोग कर सकते हैं और वहाँ पे अपना डाउट क्वेरी ले सकते हैं। सभी वीडियो के अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, have a good day.